जानकारी ले रहे हैं और इस क्रम में जो पहला खंड आता है जानकारी के अंतरगत, वो जानकारी का इतिहास है। पिछला वीडियो में हम लोगों ने जार्खन राज के अस्थापना, इसके प्रसासने की काई और जार्खन के प्रतीक चिन के बारे में जाना आज से हम लोग जार्खन की सब्याता संस्कृति इसके इतिहास के बारे में जानने का प्रयास करेंगे कहा जाता है किसी के बारे में भी जानना हूँ, तो सबसे पहले उसके साथ हमारा एक लगाओ या जुडाओ होना चाहिए, और जुडाओ होने के लिए सबसे पहले तो आपको उसके उपर गरू होना चाहिए, तो अभी हम लोग जारखन का इतिहास पॉड़ रहे हैं, इसका इतिहास रहा है, उसके उपर भी गर्व होना चाहिए, तो आज हम लोग अपने राज्य का इतिहास का एक छोटा सो ओवर वीव लेंगे और इसको देखने के बाद आपको पता चलेगा कि हमारा जो इतिहास रहा है, वो कितना समर्द साली रहा है, बहुत सारे ऐसे घटना आ ही मिलता है, और इस कारण हम लोगों को बहुत सारा घटना के बारे में जानकारी नहीं हो पाता है, तो चुकि आप यहां के लोगों के साथ रहके काम कीजिएगा, परतिविता परिक्षा पास कीजिएगा, तो यहां के लोगों के बीच काम कीजिएगा, इसलिए सरकार भी यह चाहती है कि यहां के लोगों के भी जो काम कर रहा है उसको यहां के लोगों के सभयता और संसक्रीथि के बारे में जानका रही हो और इसलिए आपका पुर्तिविता परिछा में जो state specific question होता है उसका weightage काफी अधिक होता है तो चलिए हम लोग यहां के लोगों के कही लेते हैं आज अगर इस वीडियो का आप लोग देख रहे हैं 20 जनवरी 2021 के दिन तो आज ही अमेरिके के राष्टपती जो बाइडन वहां राष्टपती पद का सपत ले रहे हैं आज के कुछ दिम पहले ही वहां के संसत भवन पे वहां के लोगों के द्वारा हमला हो गया या था सत्ता हस्तांतरन को लेके बहुत जादा विवाद देखने को हमको मिलता है अब इस चीज का उधारन आप लोगों को छाखन राज में मिलेगा कि सत्ता हस्तांतरन जो है कितने लोगतांतरिक तरीके से होता है आप चले जाएए लगबग 2000 साल पहले तो 84 इसवी का बा फणी मुकुट राय जो की गोद लिया हुआ बच्चा था वो नागवन से समन्दी था लेकिन पंचो ने उसे योगे समझा और ये जो राजपाठ है उन्हें फणी मुकुट राय को देने का फैसला किया और उस फैसले के अधार पे पूरा मुंडाओं ने अपना पूरा र राजपाठ एक व्यक्ति को सौब देते हैं क्योंकि वो योग्य था तो इस तरह का उधारन हम लोगों के राज़े में मौजूद है आगे अगर हम लोग देखें कि हमारा राज़े जो है वो किस तरह का और उधारन पेस करता है विश्व के सामने तो प्रयावरन को लेकि अ नाम से आम लग जानते हैं सारे निरने के उनका अधिकार राता है तो वो भी जो टोनाल ट्रम थे वो इससे वापस हो गया और इस परिस एग्रिमेंट को बहुत गहरा धक्का लगा आप पिछले साल देखेगा तो 2020 में बहुत आपको आपदाओं देखने आपदा को देखन पेट में था अब ब्राजील देखिए ब्राजील जो है 2020 के प्रत्थम साथ महिने में आपका लगबग वहां 1300 किलोमेटर स्कॉयर चेतर जलके राक हो गया 1300 स्कॉयर किलोमेटर चेतर बहुत बहुत होता है बहुत आप देखिए जार्खन जो राची जीला है राची जीला का एक महादेश में जो है वो जलके राख हो गया इसी तरह आप अगर देखे तो इंडोनोईशिया हो चाहे ऑस्टेलिया हो वहाँ के जंगलों में आग लगा प्रयावरन को काफी नुखसान उठाना पड़ा और इसी करब में आपका तीन तारीक का न्यूज में आया था कि लग के जो जनजाती है वो प्रारंब सेही यहाँ प्रयावरन को यहाँ पूजा जाता है चाहे वो को भी पर्व हो वहाँ पेड़ पूदों को पूजा जाता है कर्मा हो जित्या हो या सरूल हो जनजातियों क्या ये प्रमुक तेहवार है जिसमें इन प्रयावरनों को प्रयाव हम लोगों को कभी-कभी लगता है कि हमारे राज्य में जो है वो बहुत बड़े-बड़े भवन या महल क्यों नहीं देखने को मिलते हैं लेकिन इसका एक कारण रहा है आप देखेगा नौरतन गड जो है बस एकाद आपको इस तरह का उधारन देखने को मिलता है जो कि गड लेता होता था यहां की पाहान पुजारी जो होते थे उसी समय पाहान होते थे जब पूजा करना होता था बाकी समय लोगों के बीज वो ऐसे घुल मिल जाते थे कि पता नहीं चलता था कि कौन राजा है कौन पाहान है और कौन मजदूर है कौन मालिक है और इसी लिए जो हम ल स्वतंतरता सम्ता और बंधूता है ये जारखंडी संस्कृती में सुर्वात सही देखने को मिलता है अगर स्वतंतर नहीं होते अगर इनके उपर गुलामों की तरह सासन किया जाता तो राजा यहां के प्रजा के से टैक्स लेते और टैक्स लेके बड़े-बड़े भवन और म महतरपून कहानी है जिसके तहत कहा जाता है कि जहांगीर जो था वो इबराहीम खांग को जहारखन में बेजा जाता है और यहां के जो लोग है या यहां के जो राजा है उसको हीरा नागपूर का राजा कहा जाता है क्योंकि यहां हीरा जो है वो बहुत मातरा मिलता था तो ज तरह से जहांगीर जो है ग्वालेर किला में दुर्जन साल को 12 सालों तक बंद रखता है उसके बाद जो है उसको रिहा करने का कारण भी वही हीरा बनता है तो एक बर जहांगीर ने असली और नकली हीरे को पहचान करने के लिए राजा दुर्जन साल को बुलाया क्योंकि वो ह हीरा नागपूर का राजा था तो उसे पता था कि असली हीरा किस तरह का होता है और नकले हीरा किस तरह का होता है दुरजन साल ने असली हीरा के बारे में बताने के लिए एक सर्थ रखा कि उसके साथ साथ और जो नौ राजा वहाँ पे बंदी थे उसको भी रिया किया जाए और इससे जहांगे प्रभावित होता है क्योंकि एक ऐसा राजा जो खुद के बारे में ना सोचके और भी लोगों के बारे में सोचता है और इस तरह से वो खुस होके बोलता है कि ठीक है अगर तुम बता दोगे कि असली हिरा कौन है तो नौ राजा को भी मुक्ट कर दिया ज यहां पर आये तो देखे यह लोग जोपड़ी में रहते थे लेकिन वो लोगों को लगा कि जो राजा के चलते हम लोग छुटे हैं उसका एक काफी बड़ा महल होना चाहिए इसलिए वो लोग नौरतन गड़ को बनाये तो नौरतन गड़ भी आपको देखने को नहीं मिलत स्वतंतर थे और सब में समता और बंदूता था इसके कारण इस वरा का कोई हम लोगों को महल देखने को नहीं मिलता है यह जो गालर किला का फोटो लिया गया है वो मोहन जी के द्वारा लिया गया है मोहन जी वही है जिसके सहयता से मैं ये नोट्स बना पाया हूँ बहुत इन्होंने सहयोग किया है तभी ये नोट्स के सायता से हम ये वीडियो बना पा रहे हैं तो इनका काफी योगदान है इस वीडियो को बनाने में चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं जिसके बारे में एक छोटा सा चर्चा हम लोग कर लेते हैं यहां के लोगों के संगीत और पेपर पड़े होंगे तो वहां देखे आपका लिखा हुआ मानसिक स्वास्त रहने के लिए कहा जाता है मन पसंद म्यूजिक सुने और डांस करें साथी साथ प्रकृति के सन निकट रहें आप ये चीज जनजातियों में सुर्वात से ही देखने को हम लोगों को मिलता है जब प्रकार से इनके बीच जो मदभेथ था वो कभी भी गहरा नहीं हो पाता था और इस तरह से कहा जाता है खुसी बांटने से बढ़ता है और दुख जो है बांटने से घड़ता है ये चीज आप लोगों का जनजातियों संस्कृति में देखने को मिलता है ये साम को मिलते थे निरते संगीत करते थे और इसलिए इन लोगों के बीच में फांसिक रोगी देखने को कभी नहीं मिलते हैं तो कहा जाता है इसलिए हमारा जो संस्कृति है काफी गर्व करने लाइक है और हम सब को अपने राज्य पे अपने राज्य के लोगों पे और उनके सब्यता और सं जारखंड का इस सिति नामकरन और निवासी चलिए हम लोग देख लेते हैं जारखंड राजी के इस सिति के बारे में तो आप लोगों को पता होगा कि हमारा जो जारखंड है वो हिमालाय से भी पूराना है ये गोडवाना लैंड का एक हिस्सा है जिसको हम लोग डिटेल में भोगोल में देखेंगे तो गोडवाना लैंड का हिस्सा होने के कारण ये हिमालाय से भी पूराना है इसलिए इसमें बहुत सारे खान खनीज आपको देखने को मिलते हैं तो एक ओवर भी हम लोग लेते हैं कि जो जारखंड है वो पूरे गलोब बे कहां इस सित्थ है तो स उसे पूर्वी और पश्मी गुलार्ड में बाटा जाए प्रीच्वी को तो पूर्वी गुलार्ड में है तो आपका उत्तर जारखंड के लिए भी यही होगा कि पूर्वी और पश्मी में जो जारखंड है वो पूर्वी गुलार्ड में है तो इस तरह से आपको उत्री ग सकते हैं कि ये जो है आपका पठार का पूर्वी हिस्सा है ये जो आपका प्रायदीतिय पठार है उसका पूर्वी हिस्सा है और ये आसतन रूप से लगबग 600 मेटर आपका उचा है तो इस तरह से हम लोग देखते हैं कि हमारा जो जारकंड है उत्री और दक्षनी के संदर मे उत्री गुलाज में इस्तित है, पूर्वी और पश्मी के संदर में पूर्वी गुलाज में इस्तित है और हमारे प्रायदीपिय पठार का पूर्वी हिस्सा है और आसत उचाई इसका 600 मेटर है अब इसके साथ हम देखते हैं कि हमारा जो जो जारकंड का छेत्रफल है वो 89,714 किलो मीटर स्क्वाइर है जो कि पूरे भारत का 2.4 परतिशत लिये हुए ये पहले भी हम बता चुके हैं कि 2.4 परतिशत है और 1 जो है 3.3 परतिशत आपका लिये हुए साथी साथ हम लोग देखते हैं अच्छा ये आपका चेत्रफल है हम लोग देखते हैं कि जारकंड का जो अस्थान है चेत्रफल के द्रिष्टी से वो कितना है तो 15 अस्थान ये सवाल आपका पूछा जाता है कि चेत्रफल के द्रिष्टी से जारकंड का कौन सा अस्थान ह तो आपका जमुकस्मीर क्या केन सासित के रूप्य बदलने के बाद इसका जो अस्थान होता है वो पंदरवा अस्थान होता है अब हम लोग आगे देखते हैं कि इसका जो अक्छांसिय और देशांतरिय विस्तार है वो क्या-क्या है तो इस तरह से आप लोग को पता होगा थोड़ा बहुत आइडिया होगा तो हम लोग जो है आपका दो पूल उत्री दुरू और दक्षिनी दुरू को मिलाने वाले रेखा को देशांतर करते हैं और जो आपका विश्वत रेखा के समाना अंतर जो रेखा खीचा हुआ है उसक को हम लोग अक्षांस करते हैं तो अक्षांस और देशांतरिय विस्तार भी पूछा जाता है कभी कभी जार्खन के प्रतिविता परिच्छा में तो हम लोग देख लेते हैं कि अक्षांस ये विस्तार जो है 21 डिग्री 58 मिनट 10 सेकेंड नोर्थ से लेके 25 डिग्री 18 मिनट अब यहां पर देखें यहां पर नोर्थ से आपको पता चल रहा होगा यह किस गोलाद में इस्तित है तो उत्री गोलाद में इस्तित है और पूर्वी पच्छीम के संदर में आप देखें तो बोला गया है देशांतरिय विस्तार अथाद ये कितना है 83 डिग्री 19 मिनट 50 से 87 डिग्री 57 मिनट तक इसका पूर्वी देशांतर में विस्तार है तो इस तरह से भारत का ये जार्खन का ये क्या है इस्तिती है कल हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि जार्खन का जो नामकरन है वो अलग-अलग समय में किस तरह का रहा है ये वीडियो जो है ओ झाल झाल झाल